नमाज लाउड स्पीकर से क्यों पढ़ी जाती है? मस्जिद में पहली अजान किसने लगाई? मुई पुलिस जब एक तर्थ बनी प्रदूशन के खिलाब पूरे मुमी में मुईम चला रही है मस्जिदों के अंदर अजान को जो लाउड स्पीकर पे चलाया जाता है नमाज लाउड स्पीकर से क्यों पढ़ी जाती है? मस्जिद में पहली अजान किसने लगाई? आपके इन सवालों के जवाब विडियो के आखिरी में आपको हमारी प्यारी सी हिंदू सनातनी बहन है प्रग्या मिश्रा वो दे देंगी और हमने भी हमारा सिर ढख लिया है क्योंकि अजान की आवाज कानों में गुंच सकती है मैं निधी शर्मा इंडिया से और मुझे अजान की जो आवाज है सुबह चार बजे अगर कभी आँख खुल जाए कानों में पड़ती है बड़ा सुकून का अहसास होता है पर सुकून का इनफाक्ट अहसास होता है पर आए दिन हम पूरी दुनिया में ही देखते हैं कि कुछ लोग आपती जताते हैं कि लाउट्पीकर्स बैन हो जाने चाहिए नमाज के केस में अजान नहीं होनी चाहिए इतनी strongly, powerfully करिये अजान पर मस्जिद के अंदर बस जो मुस्लिम्स प्रे कर रहे हैं उन्ही को सुनाई थे So it's a matter of discussion के how it started बड़ा ही अमीर तरीन इतिहास आज हम experience करेंगे So देरी कैसी है दोस्त? तालीम हासिल कर ही ली जाए This is so peaceful man करेंगे आज़ान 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 नमस्कार दोस्तों मस्जिदों में लाउड स्पीकर से तेज अवास में हो रही नमाज का विरोध हो रहा है तो क्या आपने कभी सोचा है कि नमाज में लाउड स्पीकर की जरूरत क्यों पड़ी मस्जिदों में मिनारे क्यों होती है किसके कहने पर नमाज लाउड स्पीकर से आता की जाने लगी आज का वीडियो इसी विशह पर इसलिए वीडियो पूरा देखें अदकच्रा ग्यान खतरनाक होता है इसलिए चलिए शुरू से शुरू करते हैं दोस्तों कुछ लोग नमाज को ही अजान कहते हैं जबकि नमाज के लिए लोगों को जोर-जोर से बुलान में नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद बनाई गई तब मुस्लिम धर्म के लोगों की संख्या बहुत कम थी तब इस बात की ज़रूरत महसूस की गए कि लोगों को नमाज का समय याद दिलाने के लिए और एक जगा पर एखटा करने का कोई तरीका होना चाहिए पैगंबर म कि क्यों नमाज के टाइम पर उचाई वाली जगा पर जाके आग लगा दी जाए जिसे कि मुस्लिम धर्म के लोगों को पज़ा चल जाए कि प्रात्ना कर समय हो गया है तीसरा सुझावी आया दोस्तों कि क्यों न यहूदियों की तरह बिगुल बजाए जाए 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 ज गंटी सुनकर लोग समझ जाएंगे कि नमाज होने वाले लेकिन इसमें एक परिशानी थी कि कि किसी और के धर्म का तरीका अपनाने से दूसरे धर्म के लोगों को कंफ्यूजन हो सकती थे इस समस्या से पेगंबर मुहमद सल लाहु अलेही वसलम बहुत चिंते थे फिर उन किया और इस सपने को अलाह की और सच्चा सपना बताया पेगंबर मुहमद सल लाहु अलेही वसलम ने हजरत अब्दॉल्ला बिन जैज से कहा कि तुम हजरत बिलाल को अजान करनी के लिए को उनकी आवास बुलंद है इसलिए वो हर नमाज के लिए अजान दिया करेंगे उस उस वक्त मुसल्मान बहुत कम थे और जादातर मुसल्मानों के घर मदीना मस्जिद के आस पास ही थे तब तो उन तक हजरत बिलाल की आवास असानी से बहुत जाती थी पाद में जब लोगों ने इसलाम धर्म को अपनाना शुरू कर दिया और मुसल्मानों की आबादी बोलने पर आवाज कूंच दे थी और लोगों को याद आ जाता था कि नमाज का वक्त आ गया है चलो मस्जद चला जाए तो जैसे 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 जनसंख्या बड़ी शोर शराबा बड़ा गाड़ी घोड़ा हवाई जहाज की आवाजों के पीच आप मिनार पर चड़कर क्या आसमान में चिला कर कि भी किसी को पुकारेंगे तो कोई नहीं सुनेगा इसलिए आजान के लिए मतलब लोगों को बुलाने के लिए लाउट स्पीकर का चलन शुरू हो गया दोस्तों सौ किसी दी एक बात है कि ना तो अलाह ने कहा था कि मुझे लाउट स्पीकर से पुकार कर मेरी इबादत करना ना ही भगवान ने कहा था कि रामायड में लाउट स्पीकर लगाना जग रातों में मेरे भजनों के लिए लाउट स्पीकर लगा लेना यह अपने धर्म के लोगों को दूर से ही सूचित करने का तरीका है कि यहां पर नमाज पढ़ी जाने वाली है य यह है हमारे देश की सच्छी अच्छी पत्रकार जने सुनने से हम नफरती चिंटू नहीं बन जाएंगे जो अकसर तोर पर न्यूस सुनने से हो जाते हैं आज असल रीजन पता लग ही गया होगा और छुप कर हमारे जो वीडियो जना बहुत सारे अंध भक्त भी देखते ह सालों साल से लाउट स्पीकर पर अजान चलती आ रही है तब किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं आई और all of a sudden मूदी सरकार के साथ साथ यह सारे मसले ओ जागर हो गए तो आप समझ सकते हैं कि कौन इन दुविधाओं के पीछे का असल कारण है and I've heard जबी भी अजान होती है सीकर में मेरे नानी का घर है उनके तो बहुत ही करीब है मस्जद तो clearly हमको सुनाई देता है हयाल अल्फले है सारे नमाजियों को एखटा किया जाता है और यही होना भी चाहिए ताकि सब को याद रहे कि 5 वक्त जो decide किये गए हैं अल्हा की अबादत कर रहे हैं हमारे अल्हा को राजी रखने के लिए हम रोजाना कोशिश कर रहे हैं I hope कि इस वीडियो से बहुत सारा प्यार हमारी सोसाइटी में फैला होगा और हम सब मिल जुल करके एक साथ हमेशा की तरह प्यार से रहेंगे क्योंकि प्रग्या मिश्रा जी का वी